नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। मैं कृष्णा शुक्ला लेकर आई हूं आपके लिए देश दुनिया की बड़ी खबरें। सुप्रीम कोर्ट की आसन्न सुनवाई के बीच महाराष्ट्र विधानसभा में राजनीतिक नाटक देखने को मिल सकता है, क्योंकि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को आज एक फ्लोर टेस्ट में अपनी सरकार के बहुमत को साबित करने के लिए विश्वास मत का सामना करना पड़ेगा। कागज पर भाजपा के साथ शिवसेना के शिंदे खेमे के पास आरामदायक बहुमत है। विश्वास मत से एक दिन पहले भाजपा ने एक महत्वपूर्ण लड़ाई जीती क्योंकि उसके नेता राहुल नार्वेकर को विधानसभा अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। शनिवार को पूर्व मुख्यमंत्री और शिवसेना नेता उद्धव ठाकरे ने शिंदे को पार्टी से निष्कासित कर दिया। अगर हम आंकड़ों को देखें तो बड़ी तस्वीर यही दिखती है। शिवसेना के पचपन विधायक हैं, राकांपा के तिरपन, कांग्रेस चवालीस, भाजपा के एक सौ छह। शिवसेना में बागी या शिंदे खेमे के पास तिरालीस उनतीस विधायक है, जबकि ठाकरे समूह के पास सोलह विधायक है। पांच दिन पुरानी शिंदे सरकार महत्वपूर्ण फ्लोर टेस्ट के लिए उतरेगी। यहां महाराष्ट्र विधानसभा के नवनिर्वाचित अध्यक्ष राहुल नार्वेकर फोकस में होंगे, क्योंकि शिवसेना के बागी फ्लोर टेस्ट से पहले मान्यता चाहते हैं। भाजपा का कहना है कि जब विधायी मामलों की बात आती है तो अध्यक्ष का विचार अंतिम होता है, लेकिन उद्धव ठाकरे समूह के विद्रोहियों की अयोग्यता के लिए सुप्रीम कोर्ट जाने के साथ रहस्य बना हुआ है। डिजिटल Digital India Week दो हज़ार बाईस का उद्घाटन आज Gujarat के गांधीनगर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। कार्यक्रम के दौरान मोदी प्रौद्योगिकी की पहुंच बढ़ाने, जीवन को आसान बनाने के लिए सेवा वितरण को सुव्यवस्थित करने और स्टार्टअप को बढ़ावा देने के उद्देश्य से कई डिजिटल पहल शुरू करेंगे। Digital India Week की theme catalysing new India's decade है। इस सप्ताह भारतीय जनता पार्टी की निलंबित प्रवक्ता नुपुर शर्मा पर सुप्रीम कोर्ट की मौखिक टिप्पणी किए जाने के बाद सोशल मीडिया पर जमकर आलोचना हुई। इस बीच बेंच का हिस्सा रहे एक जज ने पर्सनल ओपिनियन रखने के लिए डिजिटल और सोशल मीडिया के उपयोग पर चिंता व्यक्त की है। उन्होंने जजों के खिलाफ देश में कानून और शासन बनाए रखने के लिए ऐसे मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर मैंडेटरी रेगुलेशंस का आह्वान किया है। जस्टिस जे बी पारदीवाला ने शनिवार को कहा, सोशल और डिजिटल मीडिया आजकल मुख्य रूप से जजों के खिलाफ व्यक्तिगत राय व्यक्त करने के बजाय उनके निर्णयों में आलोचनात्मक मूल्यांकन शुरू कर देते हैं। ये न्यायिक संस्थान को नुकसान पहुंचा रहा है और इसकी गरिमा को कम कर रहा है। हैदराबाद में भाजपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक को संबोधित करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने रविवार को कहा कि अगले तीस से चालीस बीजेपी का युग होने वाला है और अगले कुछ दशकों में भारत विश्व गुरु बन जाएगा। भाजपा तेलंगाना और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों में पारिवारिक शासन को खत्म कर देगी। शाह ने दो हज़ार दो के Gujarat दंगों पर सुप्रीम कोर्ट के आदेश की सराहना की, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अन्य को क्लीन चिट मिली है। शाह ने कहा, यह आदेश ऐतिहासिक था। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ।